आप सभी माता पिता को हमारा प्रणाम। बच्चों के विकास में आप सब लोग बहुत मेहनत करते हैं और अधिक क्या बेस्ट कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए। जानते हैं वेद मूर्ति तपोनिष्ठ पण्डित श्रीराम शर्मा आचार्य जी की लेखनी से। बच्चों के नैतिक विकास के विषय में पूज्य गुरुदेव ने जो जानकारी दी है, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए इस विषय को तीन भागों में बांटा गया है। आज इस विषय पर भाग वन ऑडियो बुक सुनेंगे। आइए सुनते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। बच्चों का नैतिक विकास। आचरण के लिए समाज निर्धारित नियमों के अनुसार चलना ही नैतिकता माना जाता है। अतः विभिन्न समाज द्वारा आचरण के लिए निर्धारित विभिन्न नियमों के अनुसार नैतिकता के स्वरूप में कुछ अंतर पाया जा सकता है। इस प्रकार एक ही समाज के विभिन्न वर्गों की नैतिकता के स्वरूप में भी अंतर पाया जा सकता है। अच्छे तथा बुरे व्यवहार संबंधी किसी वर्ग के विचार के अनुसार ही यह निर्णय किया जा सकता है कि उस वर्ग के व्यक्तियों के लिए नैतिक व्यवहार क्या है। अच्छे नैतिक व्यवहार के लिए कुछ बातों की आवश्यकता होती है। अच्छा स्वास्थ्य, संवेगात्मक सुरक्षा, दूसरों से प्यार और आदर पाने की प्रवृत्ति, विभिन्न भावनाओं के प्रकाशन के लिए स्वास्थ्यकर साधनों की प्राप्ति, जिससे व्यक्ति अवांछित मार्ग की ओर न झुके। कुछ आत्मनियंत्रण रखना जिससे बचपन जैसी प्रकृतियों पर आवश्यक रोक रखी जा सके। सामाजिक दृष्टिकोण का सदा विस्तार होते रहना जिससे व्यक्ति दूसरे के प्रति सहानुभूति और सहिष्णुता दिखला सके और दूसरों के अधिकारों और सुविधाओं पर ध्यान दे सके। छठा, उचित वस्तुएं प्राप्त करने के लिए प्रेरणा का रहना और उचित कार्य को ही करने में संतोष प्राप्त करना। बच्चा न तो नैतिक होता है और न अनैतिक। वस्तुतः वह तो विनैतिक होता है क्योंकि उसका व्यवहार नैतिक नियमों द्वारा अनुशासित नहीं होता। नैतिक व्यवहार दिखलाने के पहले बालक को यह सीखना चाहिए कि उसका समाज किस वस्तु को अच्छा और किसको बुरा कहता है। यह सब धीरे धीरे अपने मित्रों, शिक्षकों तथा माता पिता से सीखना है। यदि समाज द्वारा मान्य व्यवहार बालक के लिए सुखद है तो उसे वह शीघ्र सीख लेगा और उस प्रकार के व्यवहार दिखलाने की उसकी आदत हो जाएगी। अतः उचित पथ प्रदर्शन और शिक्षण से माता पिता तथा शिक्षकों को यह देखना चाहिए कि सामाजिक संदर्भ में बालकों के अनुभव यथासंभव सुखद हो, तभी वे सरलता से नैतिकता का पाठ सीख सकेंगे। यदि बालक को कोई कार्य करने के लिए विवश किया जाता है तो वह कुछ भी न सीख सकेगा। अतः स्वाभाविक रूप से ही उसे सब कुछ सिखाने का प्रयत्न करना चाहिए। नैतिक व्यवहार का विकास। नैतिक विकास के दो अंग किए जा सकते हैं। पहला, नैतिक व्यवहार का विकास और दूसरा, नैतिक प्रत्यय का विकास। इन दोनों अंगों पर हम नीचे विचार करेंगे।
सामाजिक रीति रिवाज के अनुसार व्यवहार दिखा पाना बच्चा कई वर्षों में सीख पाता है। यदि उसके ऊपर मनोवैज्ञानिक नियंत्रण रखा गया और उसके विविध अनुभव सुखद बनाए गए तो वह नैतिक व्यवहार दिखलाने में समर्थ नहीं होता। आवश्यक ज्ञान देने के बाद उदाहरण द्वारा यह दिखलाना चाहिए कि उस ज्ञान को कार्यान्वित कैसे किया जाए। कुछ विशिष्ट परिस्थितियों के संदर्भ में ही बालक को नैतिक व्यवहार सिखलाया जा सकता है। नैतिक व्यवहार सिखाने के लिए सर्वप्रथम बालक को यह सिखाया जाना चाहिए कि घर पर उचित व्यवहार कैसे दिखलाना चाहिए। इसके बाद स्कूल जाने लगने पर उसे स्कूल के नियमों के अनुसार नैतिक व्यवहार दिखलाने का प्रयत्न करना चाहिए। तब उसे यह सिखाना चाहिए कि खेल के मैदान में नैतिक व्यवहार का तात्पर्य क्या होता है। यदि घर, स्कूल और खेल के मैदान के नैतिक नियम समान न हुए, अर्थात यदि व्यवहार संबंधी उसमें कुछ विरोध होता है तो बालक विस्मित होता है कि एक परिस्थिति में उसके किसी व्यवहार की क्यों प्रशंसा की जाती है और दूसरी परिस्थिति में उसी व्यवहार की क्यों निंदा की जाती है। ऐसी स्थिति में नैतिक प्रत्यय का विकास करना उसके लिए बड़ा कठिन हो जाता है। उदाहरण के रूप में यदि बालक को चुपके चुपके संदूक से मिठाई निकालकर खाने की सुविधा दे दी जाती है तो वह यह नहीं समझ पाता है कि दूसरे बालकों की पेंसिल चुराने पर उसे क्यों दंड दिया जाता है। कहने का अर्थ यह है कि चोरी करना प्रत्येक स्थिति में अनैतिक मानना चाहिए, चाहे वह घर में, स्कूल में अथवा खेल के मैदान में हो। नैतिक व्यवहार का सीखना संयोग पर नहीं छोड़ा जा सकता और न इसे बालक के प्रत्यय और भूल संबंधी अनुभव पर ही छोड़ा जा सकता है। बालक को नैतिक व्यवहार सिखलाने के लिए चार प्रमुख सिद्धांतों पर विशेष ध्यान देना चाहिए। पहला, नैतिक व्यवहार को समाज द्वारा स्वीकृत नियमों पर चलना चाहिए। दूसरा, बच्चे को स्पष्टतः यह बतलाना चाहिए कि क्या उचित है और क्या अनुचित। तीसरा, समझने योग्य हो जाने पर बालक को यह बतलाना चाहिए कि कुछ बातें ठीक मानी जाती हैं और दूसरी गलत। चौथा, बच्चों के पथ प्रदर्शन का भाव जिनके ऊपर है, उन्हें यह देखना चाहिए कि उचित व्यवहार के साथ बच्चों को सुखद अनुभव मिलते हैं और अनैतिक व्यवहार के साथ दुखद अनुभव मिलते हैं। अर्थात नैतिक व्यवहार पर बच्चे को पुरस्कार देना चाहिए अथवा उसकी प्रशंसा करनी चाहिए और अनैतिक व्यवहार पर उसे दंड देना चाहिए अथवा उसकी निंदा करनी चाहिए।
किसी भी आदत निर्माण का यह मनोवैज्ञानिक नियम है कि इसमें कभी छूट नहीं देनी चाहिए, अर्थात आदत को दृढ़ करने के लिए एक अवसर को भी न खोना चाहिए। नैतिक आदतों के संबंध में यह नियम लागू करना चाहिए। नैतिक शिक्षा के क्रम में कभी विरोध न दिखलाई पड़े। जो बात आज गलत मानी जाती है, उसे कल भी गलत कहना चाहिए। यदि इस स्थिरता की रक्षा न की गई तो बालक की समझ में कुछ न आए। इस स्थिरता के अभाव में बहुत से बालक समस्या घातक हो जाते हैं, क्योंकि वे नहीं समझ पाते कि उनसे क्या अपेक्षा की जा रही है। नैतिक प्रत्ययों को सीखना नैतिक विकास का दूसरा अंग है। इसमें बालक शांति रूप से उचित और अनुचित के सिद्धांतों को सीखता है। बहुत छोटे बालक के लिए यह समझना कठिन होता है। जब बालक में इतनी मानसिक शक्ति आ जाती है कि वह विभिन्न बातों का विश्लेषण और संश्लेषण कर सके, तब वह इन सब सिद्धांतों को समझ सकता है। तभी वह एक परिस्थिति में सीखे हुए आचरण नियमों को दूसरी परिस्थिति में लागू कर सकता है। भाषा कौशल में निपुणता प्राप्त करने के साथ नैतिक प्रत्ययों को समझने की शक्ति भी बालक में बढ़ जाती है, क्योंकि तब अमूर्त सिद्धांतों और वास्तविक परिस्थितियों के परस्पर संबंध को समझना उसके लिए पहले से सरल हो जाता है। अपने कार्यों के फलस्वरूप बालक अपने आचरण को अच्छा या बुरा मानता है। बड़ा होने पर बालक को यह समझना चाहिए कि उनके कार्यों का सामाजिक फल क्या होगा। उसे अब यह सोचना चाहिए कि उसके किसी आचरण के बारे में उसके समूह के लोग क्या सोचेंगे। समूह के संपर्क से ही वह समझ पाता है कि उसके व्यवहार के बारे में दूसरे क्या सोचते हैं। अपने अथवा दूसरों के कार्यों के औचित्य अथवा अनौचित्य को समझ सकने की योग्यता स्वयं अपने व्यक्तिगत अनुभवों से आती है, न कि नैतिक सिद्धांतों पर दूसरों का प्रवचन सुनने में। बच्चों के नैतिक प्रत्ययों के संबंध में कई परीक्षण हुए हैं। उनसे यह पता चला है कि नैतिक प्रत्ययों और बुद्धि तथा प्रौढ़ता में घनिष्ठ संबंध है। मैकाले और वाटकिंस ने 2500 बालकों को सबसे अधिक पापपूर्ण बातों की सूची बनाने के लिए कहा। उन्होंने देखा कि नौ वर्ष की उम्र तक बच्चों के प्रयत्न मूर्त और निश्चित होते हैं। इस अवस्था तक अमूर्त बातों को समझना उनके लिए कठिन होता है। नौ वर्ष के बच्चों के लिए सबसे अधिक पापपूर्ण बातों का संबंध माता पिता की अवज्ञा करना अथवा छोटे पशुओं को चोट पहुंचाना था। नौ वर्ष के बाद नैतिक विकास का घेरा कुछ बढ़ जाता है।
उदाहरण के रूप में अब बच्चे चोरी करना क्यों बुरा मानते हैं, चाहे जिस वस्तु की चोरी की जाए। इसका तात्पर्य यह हुआ कि अब उनमें चोरी करने का सामान्य प्रत्यय बन गया है। बच्चों के उत्तरों से उचित और अनुचित के ज्ञान के स्रोत का अनुमान किया गया और यह देखा गया कि वे इसका ज्ञान बहुधा अपनी माँ से सीखते हैं। उसके उत्तरों में पिता की ओर संकेत बहुत ही कम मिला है।